Hello friends, नमस्कार। आज की ये वीडियो जिसका टाइटल मैंने रखा है जानिए MSME समाधान क्या है, ये स्मॉल एवं micro enterprises के लिए यानी सूक्ष्म एवं लघु उद्यम संस्थानों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है। आप इस वीडियो का प्रयोग कर सर आपके जो outstanding dues हैं उनका रिकवरी करने में इस पर्टिकुलर वीडियो के थ्रू MSME समाधान पोर्टल का प्रयोग करते हुए अपनी outstanding अमाउंट्स की रिकवरी बहुत फास्टर तरीके से कर सकते हैं। तो दोस्तों कवरेज क्या है क्विकली आपके सामने रखता हूं। Who is a micro, small और medium enterprise, what is MSME Samadhaan scheme, benefits of MSME Samadhaan scheme, who can apply under the scheme, how this particular scheme works and some other important points which are useful to you. सबसे पहली बात दोस्तों, who is a micro, small और मीडियम एंटरप्राइज, ये बात जानने योग्य है कि भारत सरकार द्वारा कोविड के मद्देनजर जो MSME enterprises है उनकी लिमिट्स यानी उनका कवरेज बढ़ा दिया गया और तीन कैटेगरीज हैं सर, एक माइक्रो यूनिट होती है, एक स्मॉल यूनिट होती है और एक मीडियम यूनिट होती है और इनसे ऊपर की यूनिट सर लार्ज यूनिट होती है। आप सबकी नॉलेज के लिए मैं यहां जोड़ना चाहूंगा कि MSME एक्ट 2016 जब से लागू हुआ सर, तब से भारतवर्ष में MSMEs के लिए MSME प्रमोशन के विशेष एफर्ट्स किए जाने लगे और इसी पर्टिकुलर एक्ट के तहत 1 जुलाई 2020 से MSMEs की जो लिमिट्स हैं वो और बढ़ा दी गई और प्रेजेंट लिमिट दोस्तों इन्वेस्टमेंट एंड टर्नओवर दोनों को कवर करती है कि अगर आपका इन्वेस्टमेंट प्लांट एंड मशीनरी में या इक्विपमेंट में 1 करोड़ तक का है या आपका टर्नओवर 5 करोड़ तक का है, rather I would say and, तो आप एक माइक्रो यूनिट कहलाएंगे। अगर आपका इन्वेस्टमेंट प्लांट एंड मशीनरी अथवा इक्विपमेंट में 10 करोड़ तक का है एवं आपका टर्नओवर 50 करोड़ रुपए तक का है तो आप स्मॉल यूनिट कहलाएंगे। और अगर आपका इन्वेस्टमेंट 50 करोड़ रुपए तक का है और आपका टर्नओवर 250 करोड़ रुपए तक का है तो आप मीडियम यूनिट कहलाएंगे और इससे ऊपर की यूनिट दोस्तों लार्ज यूनिट कहलाएगी। तो जो मैं आज की MSME समाधान स्कीम की बात कर रहा हूं सर, मैं हाईलाइट करना चाहूंगा कि MSME समाधान स्कीम का बेनिफिट माइक्रो एवं स्मॉल यूनिट्स को मिलेगा। मीडियम यूनिट्स को भी सर ये पर्टिकुलर बेनिफिट जो मैं आगे डिस्कस करने वाला हूं उनके लिए ये बेनिफिट अवेलेबल नहीं होगा। अब देखिए दोस्तों, what is MSME Samadhaan scheme, एक क्विक व्यू आपके सामने रखता हूं। Ministry of MSME has taken, यानी भारत सरकार का जो सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्योग मंत्रालय है उनकी ओर से एक इनिशिएटिव लिया गया था दोस्तों। और ये जो पर्टिकुलर इनिशिएटिव लिया गया था MSME समाधान स्कीम का, ये लागू है 30 अक्टूबर 2017 से, यानी MSME समाधान की स्कीम नई नहीं है, लेकिन क्योंकि मुझे लगा ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, आपके महत्व का है, इसलिए मैं इसे आपके सामने अब लेकर के आ रहा हूं। Ministry of MSME has taken an initiative for filing online application by the supplier MSE unit. MSE कौन हुई सर? या तो जो माइक्रो यूनिट है या जो स्मॉल यूनिट है, against the buyer of goods और services before the concern micro and small enterprise facilitation council of his और हर स्टेट और यूनिट। यानी आप जिस पर्टिकुलर स्टेट या यूनिट को बिलोंग करते हैं, यूनियन टेरिटरी को बिलोंग करते हैं, उस हर स्टेट में या यूनियन टेरिटरी में sir already micro and small enterprise facilitation council बन चुकी है। तो MSME Samadhaan Scheme क्या कहती है कि आप ऑनलाइन पोर्टल के थ्रू एक एप्लीकेशन लगाएंगे और ये एप्लीकेशन सीधे स्टेट अथवा यूनियन टेरिटरी काउंसिल को भेज दी जाएगी और फिर वो काउंसिल दोस्तों इस पर्टिकुलर आपकी कंप्लेंट पर या आपके रेफरेंस पर फर्दर संज्ञान लेते हुए केस को आगे लेकर के चलेगी। अब दोस्तों देखिएगा benefits of MSME Samadhaan scheme. इस स्कीम के बेनिफिट क्या है? This is an online facility for micro and small enterprises to seek resolution of the payment of invoices raised by them. MSME FC यानी काउंसिल जिसकी मैंने अभी बात करी of the respective state can issue necessary directions to the buyer for payment of the due amount to the respective MSE along with the interest for delay beyond 45 days from the day of acceptance of relevant goods or services. ये बहुत एक टेक्निकल पॉइंट हो सकता है, लेकिन मैं इसे सरल रूप में आपके सामने रखता हूं कि अगर मैंने किसी पर्टिकुलर पर्सन को सर्विसेज प्रोवाइड करी और मैं एक एमएसई एंटरप्राइज हूं, यानी या तो मैं माइक्रो एंटरप्राइज हूं या मैं स्मॉल एंटरप्राइज हूं, मैं यहां MSME वर्ड नहीं यूज कर रहा सर, तो मेरे को उस पर्सन को 45 डेज में वो व्यक्ति मेरे पर्टिकुलर गुड्स या सर्विसेज का पेमेंट करने के लिए लाइबल है, अगर हम दोनों के बीच में कोई एक एग्रीड पीरियड नहीं हुआ है तो। अगर मान लीजिए वो व्यक्ति मुझे 45 डेज में पेमेंट नहीं करता और मैं माइक्रो या स्मॉल एंटरप्राइज हूं, तो MSME एक्ट ये कहता है कि मुझे वो पेमेंट जो मेरे इनवॉइस का है वो विद ब्याज यानी विद इंटरेस्ट किया जाएगा। और आगे देखिए sir, you may claim principal और इंटरेस्ट और बोथ अंडर द स्कीम. जैसे मान लीजिए मैंने समा उस व्यक्ति से पेमेंट तो कलेक्ट कर लिया जो मेरा इनवॉइस अमाउंट का था, लेकिन उसने मेरे को 45 डेज की जगह 180 डेज तक पेमेंट किया, तो मैं ये जो 45 डेज से लेकर 180 डेज तक का जो पीरियड का गैप है इसके लिए इंटरेस्ट भी क्लेम कर सकता हूं। Penal interest is paid on monthly compounding basis. Sir बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि मंथली कंपाउंडिंग बेसिस पर पेमेंट होता है पेनल इंटरेस्ट का, and such interest rate is 3 times of the bank rate notified by RBI. यानी आरबीआई की बैंक रेट के तिगुनी रेट पर आपको वो पेनल इंटरेस्ट का पेमेंट सर करना पड़ेगा उस व्यक्ति को जिसने आपसे गुड्स परचेज किया है या जिसने आपसे सर्विसेज लिए हैं, and you are a MSE enterprise.
कुछ और बेनिफिट सर आपके सामने रखता हूं। You can file this application even against a government agency, यानी मुझे अगर गवर्नमेंट एजेंसी ने पेमेंट नहीं किया है टाइमली तो मैं उनके अगेंस्ट भी ये एप्लीकेशन कर सकता हूं। Under this scheme an award is allotted to the applicant if his case is found fit. Such an award makes him equivalent to a secured creditor. बड़ी इंपॉर्टेंट बात है सर कि जो अवार्ड मुझे यहां पर जारी किया जाएगा स्टेट काउंसिल द्वारा अगर मेरा केस फिट है तो वो मुझे सिक्योर्ड क्रेडिटर का दर्जा दिला देगा। ये बात की बहुत इंपॉर्टेंस होती है दोस्तों रिकवरी करने में, पर्टिकुलरली इंसॉल्वेंसी प्रोसीडिंग में। An award under the scheme is also binding on the foreign buyer. कितनी बढ़िया बात है सर, फॉरेन बायर्स पर भी इस पर्टिकुलर स्कीम का इंपैक्ट क्या होगा आपके सामने है। Even a deceased buyer is liable through his legal representative, यानी मान लीजिए मेरा जो बायर था, मैं सेलर हूं, कोई बायर है, अनफॉर्चुनेटली उनकी डेथ हो गई और मुझे पेमेंट नहीं आ रहा, तो उनके लीगल रिप्रेजेंटेटिव से भी सर मैं ये पर्टिकुलर स्कीम के थ्रू अपना पेमेंट मांग सकता हूं। अब यहां देखिए दोस्तों, who can apply, a person और entity who is either a micro और अ स्मॉल यूनिट। आप कंपनी हो, आप इंडिविजुअल हो, आप एचयूएफ हो, आप पार्टनरशिप फर्म हो, लेकिन आप माइक्रो या स्मॉल यूनिट होने चाहिए तो आप MSME Samadhaan Scheme का बेनिफिट उठा सकते हैं। Such persons claim should be in relation to goods manufacturing और service sector and the person should hold an Udyog Aadhaar memorandum. आपके पास एक उद्योग आधार मेमोरेंडम होना जरूरी है। अगर आप ट्रेडर हैं सर तो आप इस पर्टिकुलर facility का बेनिफिट, MSME Samadhaan Scheme का बेनिफिट नहीं उठा सकते, यानी गुड्स का मैन्युफैक्चरर या सर्विस प्रोवाइडर ही इस स्कीम का बेनिफिट ले सकते हैं। अब बड़ी इंपॉर्टेंट बात है sir, how this scheme works, ये स्कीम काम कैसे करती है कि ministry of MSME has developed an MSME Samadhaan portal to facilitate MSEs for filing their application regarding delayed payments which are made to them online. ये पर्टिकुलर लॉगिन जो है सर, या ये जो पर्टिकुलर लिंक है वो मैंने आपके सामने यहां पर दिया। द एप्लीकेशन फाइल्ड ऑनलाइन, जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे वहां पर आपके पास में एक एप्लीकेशन ऑनलाइन फाइल करने की सुविधा है। जैसे ही आप एक एप्लीकेशन ऑनलाइन फिल करेंगे जिसमें आपका उद्योग आधार मेमोरेंडम नंबर आपने दिया है, एक ओटीपी आएगा उस उद्योग आधार मेमोरेंडम नंबर के मोबाइल नंबर पर, तब आपकी एप्लीकेशन दर्ज की जाएगी। तो वो जो पर्टिकुलर पोर्टल है, जब आपने एक वैलिड एप्लीकेशन दाखिल कर दी, रिलेवेंट काउंसिल को सर वो केस फॉरवर्ड कर दिया जाएगा। फिजिकल एप्लीकेशन भी आप चाहें तो फाइल कर सकते हैं। ये जो एप्लीकेशन आप फाइल करते हैं सर, वो फर्दर रिलेवेंट काउंसिल एक केस में कन्वर्ट कर लेती है। अब इस केस में कन्वर्ट करने का बेनिफिट क्या होगा, मैं उस पर भी चर्चा करता हूं।
अब हालांकि दोस्तों मैंने पहले भी बोला कि आपके पास में एक उद्योग आधार नंबर या उद्यम रजिस्ट्रेशन नंबर होना चाहिए। यदि नहीं है तो ये लिंक है, आप इस लिंक पर क्लिक करके भी वो पर्टिकुलर एप्लीकेशन कर सकते हैं। Now you should also be ready while you are making an application with a scanned PDF document of the work orders of the respondent and invoices which are generated by you against those work order. ये स्कीम ये कहती है कि आप एट अ टाइम एक एप्लीकेशन में तीन इनवॉइसेस का पेमेंट सरकार से इकट्ठे मांग सकते हैं। सरकार से यानी आप सरकार के थ्रू MSME समाधान पोर्टल के थ्रू ये पर्टिकुलर पेमेंट की डिमांड कर सकते हैं। फिर MSME पोर्टल क्या करेगा सर? रिलेवेंट स्टेट काउंसिल को वो केस भेजेगा। रिलेवेंट स्टेट काउंसिल फिर क्या करेगी? वो बायर को कांटेक्ट करेगी कि साहब ये Anoop Bhatia आपसे पेमेंट मांग रहा है, आप क्यों नहीं कर रहे इसका पेमेंट। अब उसके बाद बायर कुछ जवाब देगा, कुछ कंसिलिएशन की प्रोसीडिंग्स होती हैं जिन्हें हम टेक्निकली बोलते हैं सर, वो प्रोसीडिंग फाइनली टेकअप की जाएगी और अगर मेरा पर्टिकुलर क्लेम वैलिड है तो फाइनली मुझे एक अवार्ड या मुझे एक फेवरेबल ऑर्डर जो रिलेवेंट काउंसिल है सर उसकी ओर से जारी किया जाएगा। Application Applicant should have a work order. However, if the work order was oral, then affidavit to that effect could also be attached. तो जैसा दोस्तों मैंने पहले बोला, relevant MSME council shall further take up the process. Necessary follow-up may also be made with that only. A claim settlement, a claim statement should be prepared along with your application and it is advised to get it certified from a chartered accountant. In the case of multiple invoices, मैंने आपको बोला तीन इनवॉइसेस आप शामिल कर सकते हैं एक एप्लीकेशन में। One application having merged invoices may also be considered. Claim should also be submitted in the hard copy and reference made before micro small enterprises council shall be decided within a period of 90 days from the date of making such a reference. ये जो स्टेट काउंसिल है दोस्तों वो एक कोर्ट के तरीके से काम करती है और आपका जो केस है वो विद इन 90 डेज सर सेटल हो जाता है, यानी विद इन 90 डेज आपके केस पर ऑर्डर आ जाएगा कि आपका क्लेम फर्दर स्टेट काउंसिल ने टेकअप करके एक अवार्ड आपको जारी कर दिया या आपका क्लेम वो रिजेक्ट कर रहे हैं किसी टेक्निकल रीजन से, तो विद इन 90 डेज सर ये प्रक्रिया पूर्णतः समाप्त कर ली जाएगी। आगे देखिए सर, जैसा मैंने पहले बोला कि जो काउंसिल है स्टेट काउंसिल या union territory council, it shall decide the case either by way of issuing an award और refusing to accept an application. An appeal against the decree of MSEFC यानी स्टेट काउंसिल की जो ऑर्डर आया, मान लीजिए मैं बायर हूं, आप सेलर हैं और मेरे अगेंस्ट में एक डिक्री आ गई या एक अवार्ड आ गया मेरे अगेंस्ट में, मुझे पे करना है और मैं उस पर्टिकुलर डिक्री अवार्ड पर फर्दर केस फाइल करना चाहता हूं, तो सर स्टेट काउंसिल के या यूनियन टेरिटरी काउंसिल के इस पर्टिकुलर ऑर्डर पर अगर मैं अपील करना चाहूंगा तो मुझे अवार्ड की कम से कम 75% राशि पहले जमा करानी पड़ेगी। और अवार्ड के अंदर दोस्तों समझिएगा मूल भी शामिल है, ब्याज भी शामिल है, तो इतना आसान नहीं है सामने वाली पार्टी के लिए, बायर के लिए अपील में जाना। तो बहुत हायर चांसेस हैं कि आपका जो पेंडिंग बिल है उसकी रिकवरी यहां पर की जा सके। एक रिपोर्ट चार्ट क्विकली रखता हूं दोस्तों आपके सामने, जो मैंने डिराइव किया है कल की डेट में। आ, मैंने ये पर्टिकुलर स्टेटमेंट निकाला था MSME समाधान पोर्टल से, ये रोज चेंज होता रहता है। कि आप देखिए 70,602 केसेस सर किसी पर्टिकुलर डे पर जहां मैंने ये डेटा उठाया एप्लीकेशन फाइल थी, ठीक है, इसमें से एप्लीकेशन डिस्पोज्ड हो गई सर 6,326 और 12,405 एप्लीकेशन, ठीक है, वो अभी तक इस पर्टिकुलर काउंसिल ने रिजेक्ट भी कर दी। हो सकता है उसके टेक्निकल रीजन हो। इन एप्लीकेशंस में सर अमाउंट कितना इन्वॉल्व था, amount involve in dispose cases कितना था सर, ये करोड़ रुपीस में होगा मेरे हिसाब से, रुपीस करोड़। और ये जो अमाउंट पेंडिंग जो रिजेक्ट कर दिया गया है वो क्या है सर, ठीक है। म्यूचुअल सेटलमेंट इतने केसेस में सर ऑलरेडी हो चुका है, और जो म्यूचुअल केसेस सेटल हुए हैं सर उसमें कितने करोड़ का अमाउंट ऑलरेडी सेटल हो गया, ठीक है। Cases currently under conciliation by the state councils, ठीक है, उन करंट पेंडिंग केसेस में सर अमाउंट कितना इन्वॉल्व है, एप्लीकेशन जो अभी अप्रूव्ड होनी है वो कितने अमाउंट की है, कितनी संख्या में है और कितने अमाउंट की है। ये रिपोर्ट कार्ड केवल आपको एक विश्वास दिला सकता है कि हाँ साहब, ये जो MSME समाधान स्कीम है इसकी फंक्शनलिटी वास्तव में काम कर रही है। दो और महत्वपूर्ण बिंदु सर आपकी जानकारी में लाना चाहूंगा। Can you appeal through an attorney और authorised agent? Yes sir, you can file an appeal, यानी इस MSME समाधान का प्रयोग आप एक अटॉर्नी या ऑथराइज एजेंट के थ्रू भी कर सकते हैं, जो एक चार्टर अकाउंटेंट भी हो सकता है, एडवोकेट भी हो सकते हैं, कोई और कंसल्टेंट भी हो सकते हैं। एक और इंटरेस्टिंग बात है sir, law of limitation is not applicable, however there should not be delay and laches on the part of supplier. कि आपकी ओर से अगर डिले या किसी प्रकार की विसंगति नहीं है तो ऐसी परिस्थिति में सर यहां लॉ ऑफ लिमिटेशन भी एप्लीकेबल नहीं होगा। तो सर जहां लॉ ऑफ लिमिटेशन वो क्या बोलता है जनरली कि एक सर्टेन पीरियड बाद आपका क्लेम से 36 महीने बाद आपका क्लेम एंटरटेनेबल नहीं है। अब आपके 36 महीने निकल गए और आपकी गलती नहीं है, तो भी मेरा मानना है सर कि आप MSME Samadhaan Scheme का फायदा उठा करके अपनी रिकवरी का प्रयास कर सकते हैं। अंत में दोस्तों मैं आशा करता हूं MSME Samadhaan Scheme पर बनाई गई ये वीडियो आपके लिए निश्चित रूप से हेल्पफुल रहेगी। यदि आपके MSME Samadhaan Scheme पर कुछ प्रश्न हो तो आप मुझे लिखें, मैं उनका उत्तर देने की भरपूर कोशिश करूंगा। मुझे सुनने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद।